ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्कंद पुराण के मुताबिक अधिक मास में चौबीस चीज़ों का महादान बताया गया है। इन चौबीस चीज़ों में से किसी एक भी चीज़ का दान करने का कितना बड़ा फल मिलता है वो जान लेते हैं। विष्णु धर्मोत्तर पुराण के मुताबिक अधिक मास में दान देने की परंपरा है। इस महीने में किए गए दान का दस गुना फल मिलता है। pursotammaas के देवता भगवान विष्णु है, इसलिए इस महीने में उनकी कृपा पाने के लिए पूजा में पुआ बनाकर चढ़ाना चाहिए, फिर इसका प्रसाद दान देना चाहिए। वही धर्म ग्रंथ के अनुसार किस दान का कैसा फल मिलता है और दान करने का मनोवैज्ञानिक कारण क्या है वो भी जान लेते हैं। वेदों में बताया गया कि धर्म की उन्नति के लिए दिया गया दान उत्तम होता है। इसके अलावा प्रसिद्धि पाने या स्वार्थ के लिए किया गया दान मध्यम होता है। ब्रह्मा जी ने मनुष्य के लिए उपदेश में दा अक्षर कहा, तब मनुष्य ने उसका अर्थ दान करो समझा। इस पर ब्रह्मा जी ने कहा कि तुम सही समझे, क्योंकि श्रद्धा लज्जा की भावना से किए गए दान का फल अधिक प्राप्त होता है। स्कंद पुराण के अनुसार कुछ दान का फल इसी जन्म में मिल जाता है तो कुछ दान का फल अगले जन्म में मिलता है, जिसके प्रभाव से जीवन में अचानक बड़े बदलाव हो जाते हैं। गरुड़ पुराण में बताया गया कि जल दान देने से तृप्ति मिलती है, अन्न दान से अक्षय सुख, तिल के दान से संतान सुख, भूमि दान से मनचाही चीज मिल जाती है, सोने का दान करने से लंबी उम्र, घर का दान करने से उत्तम भवन और चांदी का दान देने से अच्छा रूप मिलता है। अगर आपसे बन जाए तो अधिक मास में अन्न का दान जरूर करना। अगर आपसे बन सके तो लोहे का दान जरूर करना, क्योंकि पुराण के अनुसार जो भी व्यक्ति लोहे का दान करता है उसके लिए यमराज के लोहे का हथियार फूल के जैसे हो जाता है। इस महीने में गौ दान की बड़ी महिमा है, जलदान की बहुत बड़ी महिमा है, परिक्रमा करने की बहुत बड़ी महिमा है, पुराण सुनने की बहुत बड़ी महिमा है। जो इस अधिक मास में किताबों का दान करते हैं, जैसे हनुमान चालीसा, गीता, सुंदरकांड का दान करते हैं, तो इसका बहुत बड़ा फल प्राप्त होता है। माताएं अधिक मास में एक सेर कपड़ा, दूध, अन्न, दाल, इनमें में से कुछ भी एक सेर का दान जरूर करें। एक सेर एक किलो से थोड़ा ज़्यादा ही होता है। पुराण कहता है कि एक किलो चने की दाल लीजिए, पीली वाली, बिना छिलके वाली, उसके ऊपर थोड़ा सा सोना रख दीजिए और जिसको दान करना है उसको दान कर दीजिए। वो आपका एक किलो सोने के बराबर का दान माना जाएगा। या फिर एक किलो चावल ले लीजिए, उसके ऊपर थोड़ी सी चांदी रख दीजिए, तो वो दान आपका एक सेर चांदी का माना जाएगा। इस अधिक मास की बहुत बड़ी महिमा है, क्योंकि ये मास एक सौ पैंसठ वर्ष के बाद आया है। स्कंद पुराण में बातें लिखी हैं, उसमें चौबीस चीज़ों का दान बताया गया है। स्कंद पुराण के अनुसार भले ही एक बूंद गंगा जल, नर्मदा जल, यमुना जल आपकी जीभ पर पहुंचे, आपके संपूर्ण कलेशों को समाप्त कर देता है एक बूंद गंगा जल अधिक मास में पड़ने से। इस महीने में गुरु मंत्र की बहुत बड़ी महिमा है। यदि आपके पास गुरु मंत्र नहीं है तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप कीजिए या फिर ओम नमः शिवाय का जाप कीजिए। इसके साथ ये भी कहा गया है कि अपनी स्थिति को देखते हुए दान देना चाहिए। गरुड़ पुराण यहाँ तक कहता है कि दान न देने से प्राणी दरिद्र होता है और दरिद्र होने के कारण पाप करता है, इसलिए मनुष्य को दान जरूर करना चाहिए। अब दान देने का मनोवैज्ञानिक कारण क्या है ये भी जान लेते हैं। दोस्तों, दान करने के कई मनोवैज्ञानिक लाभ भी हैं। मनोवैज्ञानिक के अनुसार दान करने से जो खुशी मिलती है वो खुद पर खर्च करने की खुशी से ज़्यादा होती है। दान करने पर मिलने वाली खुशी का शरीर पर सकारात्मक असर पड़ता है। दान करने से मन और विचारों में खुलापन आता है। दान करने से मोह की शक्ति कमजोर पड़ती है। हर तरह के लगाव और भाव को छोड़ने की शुरुआत दान और क्षमा से ही होती है। दान करने से इंसान का अहम और मोह खत्म होता है। दान करने से मन की ग्रंथियां खुलती हैं और अपार संतुष्टि मिलती है। दान करने से कई तरह के दोष भी खत्म हो जाते हैं। वहीं शिव पुराण के अनुसार जो भी व्यक्ति श्रेष्ठ ब्राह्मण को जूता और खड़ाऊ दान करता है वह मनुष्य विशाल घोड़े पर सवार हो बड़े सुख से यमलोक को जाता है। जो छाता दान करता है उस मनुष्य को यमलोक में यम के दूत उसी तरह छाता लगाकर चलते हैं जैसे यहाँ छाते वाले लोग चलते हैं। पलंग और आसन का दान करने से मनुष्य यमलोक के मार्ग में विश्राम करते हुए सुखपूर्वक जाता है। जो बगीचे लगाते हैं, छाया वृक्ष का रोपण करते हैं अथवा सड़क के किनारे वृक्षारोपण करते हैं, वे धूप में भी बिना कष्ट उठाए यमलोक को जाते हैं। जो मनुष्य फुलवाड़ी लगाते हैं वे पुष्पक विमान से यात्रा करते हैं। जो गुरु, ब्राह्मण, माता और पिता की पूजा करते हैं वो मनुष्य ही पूजित हो अपनी इच्छा के अनुसार मार्ग द्वारा सुख से यात्रा करते हुए यमलोक जाते हैं। जो बाजा का दान करते हैं वो उसी तरह सुख से यात्रा करते हुए यमलोक जाते हैं, मानो अपने घर जा रहे हों। जो किसी का पैर धोने के लिए जल देता है वह ऐसे मार्ग से यमलोक जाता है जहां जल की सुविधा हो। इस तरह के दानों से मनुष्य पूर्वक यमलोक की यात्रा करते हैं और स्वर्ग में सदा भांति भांति के भोग पाते हैं। सब दानों में अन्नदान को ही उत्तम बताया गया, क्योंकि यह तत्काल तृप्ति प्रदान करने वाला और मन को प्रिय लगने वाला तथा बल और बुद्धि को बढ़ाने वाला है, क्योंकि अन्न में ही सब कुछ प्रतिष्ठित है। अन्न के समान दान न तो हुआ है और न होगा, ऐसा शिव पुराण की उमा संहिता में वर्णित है। हर हर महादेव।